हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने वालों की कैसे आप अपने Vivo Y02T Android मॉइल फोन में आप जो है पैटन लॉक रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मॉइल फोन से ठीक है और ये पैटन लॉक रिमूव करने के बाद आपके मॉइल फोन की सेटिंग कैसे क सेलेक्ट करना है अब security के इस पेज में आपको नीचे ये option मुलेगा screen lock पर सेलेक्ट करना है अब इसके अगले पेज में यहां पर आपने जो भी pattern lock लगा रखा है उसे आपको यहां पर एंटर करना है और आपका next page ये open हो जाएगा यहां पर देखिए पहले से लिखा हुआ है pattern current screen lock क्योंकि मेरा pattern lock पहले से सेट है अब pattern lock को remove करने के लिए आपको इसी पेज में सबसे उपर फर्स्ट option सेलेक्ट करना है नोन का नोन पर सेलेक्ट करना है तो आपका एक page open होगा इसमें आपको नीचे remove का option टैप करना है तो आपका यहां पर screen lock के नीचे नोन लिखा अब यह pattern lock remove हो जाएगा आपके mobile phone से अब यह pattern lock remove होने के बाद आपके phone की setting कैसे काम करेगी हम आपको समझाता हूं देखे दोस्तों जब भी आप phone की screen को off करेंगे इसके बाद phone की screen को on करेंगे तो आपने mobile phone में जो last page आखरी page जो छोड़ा होगा वो आपका direct open हो जाएगा आ आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है starting से, setting page में आपको सबसे ओपर इस search icon का option select करना है और यहाँ पर आपको search bar में screen lock आपको type करना है तो आपको नीचे की side screen lock का option show हो जाएगा यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप इस सबसे ओपर search bar में setting का name आप type करेंग तो यहाँ पर आपको search bar में spelling mistake नहीं करनी है अगर आप search bar में spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे यह option दिखाई नहीं देगा इस बात का भी आपको ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते हैं आपको screen lock का यहला option select करना है जिसके नीचे setting security लिखाओगा इससे क्या shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में